Portfolio maintenance, हम जब रिकॉर्ड कीपिंग की बात करते हैं तो पोर्टफोलियो जो है वो एक अहम ज़रिया है रिकॉर्ड्स को मेंटेन करने का। पोर्टफोलियोज के ज़रिए हम स्टूडेंट्स के जो बिहेवियरल रिकॉर्ड्स हैं उनको मेंटेन कर सकते हैं। पोर्टफोलियो डेवलपमेंट या Portfolio maintenance एकेडमिक हवाले से तो आप इसके बारे में ज़रूर जानते होंगे कि पोर्टफोलियो डेवलपमेंट जो है it is a very necessary element to see the developmental progress of students as far as the academic world is concerned. But as far as the behavioral world is concerned, behavioral portfolios are seldom developed in schools. तो यहाँ पर हम इस चीज़ को एनकरेज कर रहे हैं कि जब आप पोर्टफोलियो डेवलपमेंट की बात करें तो वहाँ पर बिहेवियरल पोर्टफोलियोज जो हैं उनकी डेवलप उनकी डेवलपमेंट की बात करें और उनको एनकरेज करें। जाहिर है कि ये बात जो है ये स्कूल लेवल के ऊपर होगी और स्कूल जो है वो बाकी स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर इसको शुरू करेगा और हर क्लासरूम में जो स्टूडेंट बिहेवियरल पोर्टफोलियोज हैं वो डेवलप किए जा सकते हैं। यहाँ पर यह बात वाज़ेह रहे कि इसके डेवलप करने का जो मकसद है वो सिर्फ ये है कि एक बेहतर क्लासरूम मैनेजमेंट जो है वो हो सके और उसके साथ साथ एक मुनासिब बिहेवियरल मैनेजमेंट जो है वो भी हो सके। Because you need to oversee how students develop their behaviors over a period of time. इसमें जो है जब आप पोर्टफोलियो जो है डेवलपमेंट की बात करते हैं तो यहाँ पर हम systematic development of human behaviours की बात कर रहे हैं, जिसका मतलब ये है कि स्टूडेंट्स जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को इम्प्रूव करते हैं। तो हम स्टूडेंट्स को ये कैसे बता सकते हैं कि आपने अपने आप को इम्प्रूव किया है या आप इम्प्रूव नहीं कर रहे हैं या आप आगे जाने के बजाय मज़ीद पीछे आ रहे हैं। तो जब तक सिस्टमेटिक डेवलपमेंट जो है वो हम नहीं दिखाएंगे स्टूडेंट्स को एक पोर्टफोलियो की शक्ल में, वहां पर बेहतर तब्दीली जो है उसके आने का एहतमाल कम हो जाता है। तो ये एक ज़रिया है जिसके ज़रिए हम जो है वो बेहतर तरीके से बिहेवियरल मैनेजमेंट की बात कर सकते हैं। इसमें जो एक चीज़ बहुत अहम है वो ये है कि पोर्टफोलियो के अंदर क्या होना चाहिए। पोर्टफोलियो जब आप बनाते हैं एक स्टूडेंट के नाम से आप उसकी एक फाइल बना देते हैं, तो जब हम बिहेवियरल पोर्टफोलियो की बात करते हैं तो उसमें क्या-क्या चीज़ें जो हैं वो आ सकती हैं। सबसे पहले तो उसमें बिहेवियरल प्रोग्रेस चार्ट्स आ सकते हैं जो कि वीकली भी हो सकते हैं, मंथली भी हो सकते हैं और इसके अलावा वो टर्म वाइज भी आप बना सकते हैं। तो depending on the time that you have as a teacher in the classroom, behavioural maintenance records जो हैं वो ऐसे बनाए जाते हैं कि जब आप उसको खोल के पढ़ें तो आपको ये अंदाज़ा हो जाए कि एक स्टूडेंट जो है उसकी एक टर्म में सिस्टमैटिक बिहेवियरल डेवलपमेंट क्या रही है।
आपने जब उसकी शुरू में कोई तसहीह की थी तो क्या उसके ऊपर उसने कोई एक्शन लिया है? हमने इससे पहले ये देखा कि जो रिकॉर्ड कीपिंग है वो एक्शन ओरिएंटेड होनी चाहिए। तो Portfolio maintenance से हम जो है उन एक्शंस को इंश्योर कर सकते हैं कि अगर जो है फॉर एग्जांपल फरवरी के महीने में हमने स्टूडेंट से ये कहा कि एक महीने के अंदर आपको अपना ये वाले बिहेवियर पर काम करना है, तो फिर क्या मार्च में उसने उसके ऊपर कोई काम किया और फिर उसका नतीजा क्या निकला। ये सब पोर्टफोलियो के जरिए ये बातें आपको सामने आ सकती हैं अगर बिहेवियरल प्रोग्रेस आपने मॉनिटर करनी है। इसके साथ साथ ऑब्जर्वेशन चेकलिस्ट जिनकी हमने पहले बात की थी वो भी आप रख सकते हैं पोर्टफोलियोज में और ये देख सकते हैं कि टर्म वाइज या मंथली बेसिस पे जो चेकलिस्ट आप स्टूडेंट्स की बिहेवियरल चेकलिस्ट बना रहे हैं वहां पर स्टूडेंट्स ने कितनी प्रोग्रेस की है। इसी तरह जो हमने बेंचमार्क सेट किए थे स्टूडेंट अचीवमेंट के लिए, क्या स्टूडेंट्स ने are they able to meet those benchmarks. So portfolio maintenance जो है, पोर्टफोलियो डेवलपमेंट जो है बिहेवियर के लिहाज से वो बहुत अहम है और ये बहुत ज़रूरी है कि उनको मेंटेन किया जाए, उनको प्रमोट किया जाए ताकि बेहतर तौर पर एक सिस्टमेटिक तौर पर जो है वो प्रोग्रेस की जाए as far as human behaviors are concerned, because we are saying that cognitive development is as important as behavioral development in schools.